अभी हाल ही में कर्नाटका हाई कोर्ट का एक फैसला है जिसको hijab विवाद कहते हैं।
जी सर।
मुझे थोड़ा सा समझाइए कि क्या हम ये कह सकते हैं कि ऐसे फैसले हमारी अब तक की जो धर्मनिरपेक्ष छवि है उस पर हमला है या उसी का लॉजिकल एक्सटेंशन है?
सर मुझे लगता है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट, जो कर्नाटका हाई कोर्ट है, उन्होंने जो hijab पर फैसला दिया है वो एक प्रकार से तर्कसंगत है, क्योंकि कोर्ट ने कहा था कि hijab पहना वो आवश्यक धार्मिक प्रथाओं में नहीं आता है और किसी भी प्रकार के इंस्टीट्यूशन में जहाँ के अपनी इक्विटी के जितने भी रूल्स हैं वहाँ पर अगर इस प्रकार के धार्मिक प्रतीकों को आमंत्रित किया जाएगा तो सर ये वहाँ के जो रूल्स हैं उसके खिलाफ है।
ये बताइए कि एसेंशियल प्रैक्टिसेस ऑफ रिलीजन जो आर्टिकल 25 के बेस पे डॉक्ट्रिन है हमारे सुप्रीम कोर्ट की, उस डॉक्ट्रिन में ऐसा क्या है? जैसे एक एग्जांपल के तौर पर कोई मुस्लिम महिला अगर hijab पहने तो कर्नाटका हाई कोर्ट का फैसला है कि वो एसेंशियल प्रैक्टिस ऑफ रिलीजन नहीं है। सिख समाज की जो पगड़ी है वो एसेंशियल प्रैक्टिस ऑफ रिलीजन है। ऐसे कौन से पैरामीटर्स हैं जिसके बेस पर अलग अलग धर्मों के लिए ये फैसले हम करते हैं? वो पैरामीटर्स, मतलब मेरी व्यक्तिगत राय है कि पैरामीटर्स बहुत ठोस हैं, लेकिन मैं आपसे सुनना चाह रहा हूँ, समझना चाह रहा हूँ कि वो क्या पैरामीटर्स हैं जिनसे फैसले होते हैं।
सर उन्नीस सौ पचपन के आसपास एक विवाद में न्यायालय ने कहा था कि वो जो आवश्यक धार्मिक प्रथाएं उनको निर्धारित करेगा। तो सर जो मुख्य धर्म में कोर बातें लिखी गई है उनके बेस पर शायद आवश्यक जो धार्मिक प्रथाएं उनको निर्धारित किया जाता होगा। जो सिख धर्म है उसमें पांच जो ककार हैं उनके धर्म पर जो पगड़ी है वो केशों को बांधने के लिए आवश्यक समझी जाती है, इस वजह से वहाँ पर अलाउ किया गया। लेकिन जब कोर्ट ने, कर्नाटक हाई कोर्ट ने कहा कि कुरान में इस प्रकार की कोई भी व्याख्या नहीं मिलती कि hijab पहनना आवश्यक धार्मिक प्रथा के अंतर्गत आता है, इसलिए उन्होंने एजुकेशन इंस्टीट्यूट में इसको बंद करवा दिया।
बहुत बढ़िया, बंद करवा दिए कोर्ट ने या कोर्ट ने सिर्फ इतना कहा कि बंद किया जा सकता है?
सर सर सॉरी सर, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता शब्दों को लेकर।
कोई बात नहीं, ठीक।